दोस्तों 2024 empro classic के रिजल्ट्स आ चुके हैं और जैसा कि बहुत से लोगों का मानना था कि william bonac इस शो को जीत लेंगे, वैसा ही हुआ। william bonac ने 2024 empro classic को जीत लिया है और ये क्वालिफाई कर चुके हैं 2024 मिस्टर ओलंपिया के लिए इन मेंस ओपन bodybuilding. बहुत ही अच्छा पैकेज लेकर आए थे william bonac ऑन स्टेज। बहुत ही अच्छा कमबैक देखने को मिला william bonac का इस शो में after a year gap. William Bonac को इस शो में ट्वेल्व थाउजेंड डॉलर्स की प्राइज मनी के साथ साथ ओलंपिया क्वालिफिकेशन भी मिल चुकी है इस 2024 मिस्टर ओलंपिया के लिए। प्रेडिक्शंस के अकॉर्डिंग ही टॉप थ्री एथलीट्स रहे हैं empro classic 2024 के, जो थे william bonac, michal krizo और BEHROUZ tabani. michal krizo इस टाइम थोड़ा ऑफ लग रहे थे ऑन स्टेज, इसी वजह से वो टॉप टू में नहीं आ पाए और टॉप टू बॉडी बिल्डर्स रहे William Bonac and Behrouz Tabani. बहुत ही टफ कंपटीशन था william bonac का और behrouz tabani का इस empro classic में, और बहुत से लोगों का ऐसा मानना भी है कि behrouz tabani रियल विनर थे and he is robbed in this 2024 Empro Classic show. Point table को देखें तो इन दोनों में जो डिफरेंस है वो सिर्फ एक पॉइंट का है। एक पॉइंट से ही william bonac जीत पाए हैं इस empro classic शो को। behrouz tabani भी william bonac से कम नहीं दिख रहे थे, काफ़ी इम्प्रूव्ड पैकेज लेकर आए थे ये ऑन स्टेज, बहुत ही इनक्रेडिबल दिख रहे थे और ऐसा लग रहा था कि ये बीट कर सकते हैं william bonac को इस शो में। इनके अगर मोस्ट मस्कुलर पोज की बात करें तो दोनों का मोस्ट मस्कुलर पोज काफ़ी अच्छा दिख रहा है। हाँ, william bonac की थोड़ी चेस्ट में ज़्यादा स्ट्राइएशंस देखने को मिल रही हैं बहरोज़ के कंपैरिजन में। बाकी थाइज़ का size, calf muscles, arm size और ट्रैप्स काफ़ी मिलते जुलते हैं। सो इस पोज में little bit advantage William Bonac को मिल सकता है। फ्रंट डबल बाइसेप्स पोज में सिमेट्री के अकॉर्डिंग बहरोज़ काफ़ी अच्छे दिख रहे हैं। बहरोज़ की ऐसे भी फ्रंट डबल बाइसेप्स में काफ़ी अच्छी सिमेट्री देखने को मिलती है और इस पोज में बहरोज़ काफ़ी अच्छे से दिख रहे हैं विलियम के कंपैरिजन में। फ्रंट लैट स्प्रेड पोज में भी ज़्यादा डिफरेंस तो नहीं है दोनों बॉडी बिल्डर्स में, लेकिन इस पोज में behrouz tabani की अपर बॉडी काफ़ी अच्छी दिख रही है, काफ़ी पॉपअप हुए दिख रही है as compare to William Bonac. Side chest pose की बात करें तो साइड चेस्ट पोज में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है दोनों बॉडी बिल्डर्स में, काफ़ी मिलते जुलते दिख रहे हैं इस पोज में। सो ये जजेस पे डिपेंड करता है कि इन दोनों में ये किसे सिलेक्ट करें। बैक डबल बाइसेप्स पोज में भी काफ़ी टफ कंपटीशन दिख रहा है इन दोनों बॉडी बिल्डर्स का। बैक लैट स्प्रेड में अगर देखा जाए तो william bonac का लैट स्प्रेड में बैक का मास ज़्यादा देखने को मिल रहा है, लेकिन कंडीशनिंग वाइज और सेपरेशन वाइज बहरोज़ की काफ़ी अच्छे से बैक की कंडीशनिंग दिख रही है। वैसे ही साइड ट्राइसेप्स पोज में भी आप देख सकते हैं कि क्या डिफरेंस है। इसमें लिटिल बिट एडवांटेज विलियम को दिया जा सकता है क्योंकि इनकी चेस्ट ज़्यादा पॉपअप दिख रही है इस पोज में और ट्राइसेप्स का साइज़ भी बेटर दिख रहा है बहरोज़ के कंपैरिजन में।
बट इस एब्स पोज में आप देख सकते हैं कि william bonac इतने बेटर नहीं दिख रहे। एब्स पोज में डेफिनेटली behrouz tabani इन्हें बीट कर रहे हैं। इनकी मिड सेक्शन काफ़ी अच्छी है। इसके साथ साथ जो सिमेट्री, जो प्रोपोर्शंस दिख रहे हैं, जो कंडीशनिंग दिख रही है, वो काफ़ी बेहतर से इनके मिड सेक्शन को डिस्प्ले करवा रही है। और इस लास्ट पोज में भी आप देख सकते हैं कि behrouz tabani की अपर बॉडी कितनी बेहतर दिख रही है और william bonac की अपर बॉडी काफ़ी श्रिंक्ड दिख रही है। इसमें क्लियर चांसेस ऐसा लग रहे हैं कि behrouz tabani भी अगर जीतते तो ये डेफिनेटली बेस्ट चॉइस होती 2024 empro classic के लिए। बहुत ही अच्छी फिजिक थी behrouz tabani की भी और इसीलिए ये एक पॉइंट के डिफरेंस से ही हारे हैं william bonac से। दोस्तों, आपको क्या लगता है कि कौन थे इस शो के रियल विनर, behrouz tabani या william bonac? आप अपने थॉट्स को कमेंट में ज़रूर शेयर करें। इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें and subscribe our YouTube channel for more related videos.